एक छोटे गाव में रामु नामक लड़का रहता था। वह अपने पिताजी के साथ पानीपुरी बेचता था। रामु के पिताजी की पानीपुरी की खासियत थी कि वह सभी सामगरियों को स्वच्छता और स्वाद के साथ तैयार करते थे। रामु भी अपने पिताजी की मदद करता था और लोगों को मिथास भरी पानीपुरी सर्व करता था। एक दिन गाव में मिला लगा था और बहुत से लोग मेले में आये थे। रामु ने और उसके पिताजी ने मेले में अपनी पानीपुरी की दुकान लगाए। लोग उनकी पानिपुरी का मज़ा लेने लगे। उनकी पानिपुरी का स्वाद इतना अच्छा था कि लोग फिर और फिर लोटते रहे। मेले के दोरान एक गरीब बच्चा रामु की दुकान के पास आया और एक पानिपुरी मांगी। रामु ने उसको एक प्याले में पानिपुरी दी और उसको न तो पैसे मांगे और नहीं कुछ कहा। बच्चा बहुत खुश हुआ और धन्यवाद कहकर चला गया। इस घटना ने सभी को अच्छा लगा और रामु की इमानदारी और दयालुता की प्रशन साकी। उनकी पानिपुरी की दुकान उनकी अच्छी सेवा और शुधता के लिए मशहूर हो गई। रामु और उसके पिताजी ने हमेशा ये सोचा की उनके व्यवहार और सेवा के माध्यम से वे लोगों के दिलों में जगह बना सकते हैं। रामु एक छोटे से गाव में रहता था. वो अपने पिताजी की साथ पानिपुरी की थेले पर काम करता था. रामु के पिताजी की पानिपुरी इतनी स्वादिश्ट थी की गाव की लोग उनकी पिप्याना तक आते थे. रामु को भी पिताजी की साथ थेले पर मदद करना बहुत पसंद था एक दिन रामु की मित्व ने उसे एक नई आइडिया दी रामु तुम्हारी पिताजी की पानीपुरी इतनी अच्छी है तो क्यों ना तुम भी अपना खुद का ठेला खोलो रामु को यहाँ आइडिया बहुत पसंद आया उसने अपने पिताजी से इस बा प्रिय हो गया धीरे धीरे रामु का बिजनेस बढ़ता गया और उसका नाम गाव में पानीपुरी के राजा के रूप में मशहुर हो गया रामु ने मेहनत की और अपने सपनों को साकार किया उसने अपनी परिश्रम से न केवल अपने परिवार को सुखत जीवन दिया बलक पानिपुरी दुकान बहुत प्रसिद्ध हो गई थी और लोग देश विदेश से उसकी पानिपुरी खाने आते थे. एक दिन एक अमीर व्यापारी ने रामू से कहा कि वह उसकी पानीपुरी की दुकान की सबसे बड़ी पानीपुरी चाहता है जो उसने कभी भी नहीं खाए हो रामू ने अपनी पानीपुरी की खास रेसिपी के साथ एक बड़ी साइस की पानीपुरी बनाए और उस व्यापारी को प्रस्तुत की जब व्यापारी ने पहली बार रामु की सबसे बड़ी पानिपुरी का स्वाद चका तो उसका मुह में एक अध्वितिय स्वाद आया वो पानिपुरी के आनंद का मजा लेते हुए बहुत खुश हुआ और रामु की तारीफ करते हुए उसे बहुत सारे पैसे दे गया इस धटना ने रामू को नई उचायों तक ले जाने का मौका दिया उसकी पानीपुरी की दुकान की मान्यता और लोगों के विश्वास में और भी बढ़ावा हुआ रामू ने हमेशा अपने काम में प्यार और समर्पन दिखाया और उसने सपनों को हकीकत में बदलने का संकल्प किया एक बार रामू की पानीपुरी दुकान में एक जादूगा आया जादूगा ने रामू से कहा मुझे एक जादूई पानी पुरी चाहिए जो किसी की भी खवाहिश को पूरा कर सके रामू ने अपनी पानी पुरी की खास रेसिपी के साथ एक जादूई पानी पुरी बनाए जब वह जादूगा को प्रस्तुत की तो जादूगा ने एक विशेश ख्वाहिश की वह चाहता था कि उसकी पानीपुरी एक बड़े जंगल में जाकर सभी जानवरों को संतुष्ट करे रामू की जादूगा भी अपनी ख्वाहिश पूरी हुई महसूस करने लगा इस जादूगा की कहानी जल्द ही पूरे गाव में फैल गई और लोग रामू की पानीपुरी की जादू से हैरान रह गए रामु को अब जादूगा के साथ साथ गाव के हीरो के रूप में भी माना जाने लगा इस कहानी से हमें ये सिखने को मिलता है कि सची मेहनत और समरपन से कोई भी मुश्किले आसानी से पार की जा सकती है और कभी-कभी जादू की जगह इंसानी तफ्यार और सहायता ही सबसे बड़ी जरूरत होती है एक बार की बात है, रामू के पास एक जादूई पानीपुरी की रेसिपी हो गई जिसकी मदद से वह अपनी पानीपुरी को जादूई बना सकता था इस जादू के अनुभब को देखकर लोग उसकी दुकान में बार-बार आने लगे रामू की जादूई पानीपुरी की एक विशेशता थी जो भी इसे खाता उसके मनोबल की ताकत और खुशियों की बोचार बढ़ा देता लोग नहीं समझ पाते थी कि इस पानीपुरी में क्या खासियत है लेकिन उन्हें इसका स्वाद और उसकी जादू से बहुत प्यार हो गया एक दिन गाव में एक बड़ा मिला आयोजित हुआ लोग आय और रामू की जादूई पानीपुरी का स्वाद लेने के लिए लाइन में लगे एक बार मेले के महराजा ने भी रामू की पानीपुरी का स्वाद चक्खा और उन्हें उसकी जादूगरी पानीपुरी की खोज करने का आदेश दिया रामू ने महाराजा के लिए एक विशेश जादूगरी पानीपुरी बनाए और जब महाराजा ने उसका स्वाद चका, तो उन्हें जिन्डगी में पहले कभी न जाने कौन सी अनुभूती हुई उन्होंने रामू को धन्यवाद दिया और उन्हें महाराजा के दर्बार में आमंत्रित किया इस घटना ने रामू की पानीपुरी की जादूई क्षमता को साबित किया और उसकी दुकान को और भी प्रसिद्धी मिली लोग आज भी रामू की जादूई पानीपुरी का स्वाद लेने के लिए उसकी दुकान में आते हैं और उसके जादू में खो जाते हैं एक दिन रामू को एक जादूगा के द्वारा एक अद्बुत जादू की किताब मिली उसमें जादूगर ने अनेक प्रकार के जादू के फॉमूले और मंत्रों की रहसे मयब बाते लिखी थी रामू ने उसे ध्यान से पढ़ा और उसकी रचना में उन जादू के फॉमूलों को लागू करने का प्रयास किया एक दिन रामू ने सोचा कि वो अपनी पानीपुरी को भी जादूगरी बनाए उसने कुछ विशेश मंत्रों का उप्योग किया और अपनी पानीपुरी को जादूगरी बनाया जब रामू ने अपनी जादूई पानीपुरी को बनाया और उसे बेचने के लिए अपनी दुकान पर लगाया तो लोग चौप गए उन्होंने पहले कभी ऐसी स्वादिष्ट पानीपुरी नहीं खाय थी यह पानीपुरी जैसा स्वाद किसी ने भी महसूस नहीं किया था रामू की जादूई पानीपुरी की चर्चा गाव के बाहर भी होने लगी लोग अब रामू की दुकान में आकर उसकी जादूई पानीपुरी का मजा लेने लगे रामू ने अपने जादूई पानी पुरी से लोगों के दिलों में जगह बना ली और उसकी दुकान अब और भी प्रसित हो गई